मुंबई से सटे विरार में 300 टुकड़ों में गटर में मिली लाश। विरार के ग्लोबल सिटी समेत पूरे वसई विरार में इस खबर ने सनसनी फैला दी थी। क्या है पूरी कहानी, आइए जानते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है ब्रिजेश यादव, फिर हाजिर हूं एक नई कहानी को लेकर। आज की कहानी काफी खौफनाक है। मुंबई से सटा वसई विरार इलाका, इधर से कुछ तीन चार साल पहले विरार इलाके में एक खौफनाक घटना घटी थी, जिसे सुनकर हर कोई दंग रह जाता है। आज भी आपको बता दें, इस खबर ने पूरे वसई विरार में सनसनी फैला दी थी, क्योंकि एक साठ से सत्तर किलो के एक व्यक्ति के एक आदमी को लगभग तीन सौ टुकड़ों में काट कर पाइपों में यानी गटर या बाथरूम में बहा दिया गया। इस घटना को सोचकर भी डर लगता है कि किसी ने किस तरह इस घटना को अंजाम दिया होगा। आज इस घटना की पूरी कहानी आपको बताऊंगा कि पैसों के चलते आदमी किस स्तर तक गिर जाता है। कहानी की शुरुआत होती है मुंबई से सटे विरार इलाके से। साल दो हज़ार उन्नीस जनवरी का महीना चल रहा था। विरार के ग्लोबल सिटी एरिया में एक इमारत है, बछवराज पैराडाइज सोसाइटी। इस सोसाइटी का एक जो चैम्बर होता है, जो गटर होते हैं, जो जिसमें बाथरूम का, जिसमें पूरे लोगों का सीवेज का जो पानी आता है, वो जो गटर होता है वो अचानक जाम हो जाता है। इस इमारत का बछवराज सोसाइटी का जो सीवेज सिस्टम था वो पूरा ब्लॉक हो जाता है, जाम हो जाता है, यानी पानी पास नहीं होता है। तो सोसाइटी का जो सोसाइटी का सेक्रेटरी होता है वो जो सीवेज सिस्टम था उसको साफ कराने के लिए कुछ लोगों को बुलाता है, यानी जो गटर जाम हुआ है उसे साफ करने के लिए कुछ लोगों को बुलाता है। दो तीन लोग आते हैं। तो जब साफ करने के लिए दो तीन लोग आते हैं तो देख, जब चैम्बर खोलते हैं यानी जो ढक्कन खोलते हैं तो उसके अंदर से उन लोगों ने जो मतलब ब्लॉकेज था उसको क्लियर करने के लिए जो भी मतलब मल था जो भी, उसे निकालना शुरू किया, यानी जो भी चीज़ें थी उसके अंदर निकालना शुरू किया और उसे डंप करना दूसरी जगह शुरू किया, बाहर निकालना शुरू किया। तो उसी समय उन लोगों को एक मानव शरीर के कुछ टुकड़े मिले, यानी इंसानी इंसानी शरीर के कुछ टुकड़े मिले, जैसे कि उंगली मिली और पानियों में तैरते हुए कई इंसानी पार्ट्स मिले। उन लोग भी सोचे कहीं ये जानवर का मांस तो नहीं है, लेकिन उंगली जब दिखी तो उन लोगों को ये गारंटी हो गया कि ये किसी इंसान की उंगली है। फिर सोसाइटी वालों ने तुरंत पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया और मौके पर पुलिस की टीम पहुंची और पुलिस ने जो भी पार्ट्स मिले थे, जो भी बॉडी के पार्ट्स मिले थे, जैसे उंगली और जो भी बॉडी के पार्ट्स जो उस गटर में से निकल रहे थे, उसे अपने कब्जे में लेना शुरू कर दी। और आपको बता दें, कब्जे में लेते लेते लगभग 40 किलो मांस पुलिस ने बरामद किया। लेकिन पुलिस को पहले तो लगा कि ये कहीं जानवर का मांस तो नहीं है। फिर पुलिस ने पूरे बॉडी पार्ट्स को पूरे जो कालीना फॉरेंसिक लैब भेजा, मुंबई भेज दिया कालीना फॉरेंसिक लैब की, क्योंकि पुलिस के सामने कई सवाल थे, क्योंकि ये इंसान की बॉडी है या नहीं, या जानवर की है।
पुलिस के मन में कई तरह के सवाल उठ रहे थे, क्योंकि एक इंसानी उंगली भी मिली थी तो पुलिस के मन में ये भी सवाल था, क्या ये बॉडी पार्ट्स जो भी मांस मिले हैं ये क्या इंसानों के हैं या किसी जानवर के हैं। तो पुलिस ने तुरंत इसको फॉरेंसिक लैब भेज दिया पता लगाने के लिए। पुलिस के मन में कई बड़े सवाल थे, क्योंकि अगर ये इंसानी पार्ट्स हैं तो ये औरत है या आदमी है, यानी मेल है या फीमेल है, ये भी पता लगाना जरूरी है। और उसके बाद ये गायब हुआ है, यानी आसपास एरिया से कोई लापता हुआ है या कहीं और से इस बॉडी को लाकर इधर डंप किया गया है, ये भी पता लगाना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो पुलिस के सामने कई बड़े सवाल थे और पुलिस इस केस की जांच करना शुरू करती है। आपको बता दें, अब बॉडी के पार्ट्स को कालीना लैब, फॉरेंसिक लैब भेज दिया गया था और वहाँ के जो सोसाइटी में मीडिया ने जब उन लोगों से बात किया, यानी आजू बाजू सोसाइटी वालों से जब बात किया, तो सोसाइटी वालों ने बताया कि कई दिनों से, लगभग दस दिनों से काफ़ी बास आ रहा था, यानी दुर्गंध आ रही थी। तो हमें लगा कि कोई जानवर मरा होगा, इसकी वजह से दुर्गंध आ रही है। सोसाइटी वालों ने इग्नोर किया, लेकिन जब उन्होंने देखा सोसाइटी वालों ने कि इंसानी पार्ट्स मिले हैं, यानी इंसानी बॉडी पार्ट्स मिले हैं, तो वो लोग भी दंग और हैरान रह जाते हैं। फिर पुलिस इस केस में जांच करती है और पुलिस पहला कदम उठाती है कि विरार इलाके से कितने लोग लापता हुए हैं, यानी किसी की मिसिंग कंप्लेन दर्ज हुई है क्या एक दो हफ्ते के अंदर। तो पुलिस को एक नाम सामने आता है, वो नाम होता है गणेश कालोदकर। गणेश कालोदकर का एक मिसिंग कंप्लेन दर्ज हुई रहती है, क्योंकि गणेश कालोदकर हाल ही समय में गायब हुए थे, यानी लापता हुए थे। तो पुलिस को कहीं ना कहीं शक होता है और पुलिस ये भी चेक करती है कि सोसाइटी में, यानी जो सोसाइटी का सीवेज सिस्टम है, ये दो हफ्तों में कैमरा आजू बाजू का सीसीटीवी फुटेज भी चेक करती है कि कोई आया गया है क्या इस इमारत में। तो गणेश कलोदकर के परिवार वालों ने मिसिंग कंप्लेन भी दर्ज कराया था। तो पुलिस ने गणेश कलोदकर से इस केस को जोड़कर जांच शुरू कर दी है। तो पुलिस को पता चलता है कि गणेश कलोदकर इस बिल्डिंग में, यानी बसवराज पैराडाइज इमारत में आया था 16 जनवरी के दिन। फिर 16 जनवरी के दिन बसवराज पैराडाइज सोसाइटी में गणेश कलोदकर किसके घर आया था, ये बड़ा सवाल था। तो पुलिस ने इसमें 42 साल के पिंटू शर्मा को हिरासत में लिया और ये भागकर, यानी विरार से भागकर मुंबई के सांताक्रूज इलाके से पुलिस ने इसे गिरफ्तार किया पिंटू शर्मा को। पिंटू शर्मा को जब पुलिस ने हिरासत में लिया और पूछताछ करना शुरू की, पुलिस ने काफी मशक्कत से पूछताछ करना शुरू की। पहले तो स्टार्टिंग में नई नई कहानियां बनाता रहा कि मैं यहाँ था, मैं वहाँ था, लेकिन जब पुलिस ने इसे सख्ती से पूछताछ की तो इसने पूरा सच कबूला और जो इसने जो कहानी बताई वो काफी डरावनी है। आपको बता दें, इसने बताया, यानी पिंटू शर्मा ने बताया कि 16 जनवरी 2019 का दिन था। आपको बता दें, उस तारीख बसवराज पैराडाइज सोसाइटी में इसने गणेश कलोदकर को बुलाया। आपको बता दें, गणेश कलोदकर एक प्रिंटिंग प्रेस में इसका व्यवसाय है, उसमें काम करता है। और जो पिंटू शर्मा है ये शेयर मार्केट में इन्वेस्टर है, ये पैसा इन्वेस्ट करता है शेयर मार्केट में। और ये दोनों की अच्छी खासी दोस्ती भी है, पिंटू शर्मा की और गणेश कलोदकर की। ये दोनों काफी अच्छे दोस्त हैं। गणेश कलोदकर ने गणेश कलोदकर ने पिंटू शर्मा से कुछ उधार पैसे लिए थे, एक लाख रुपए।
क्योंकि पिंटू शर्मा हाल ही में अपनी शादी करने वाला था तो इसे खर्चे काफी थे, तो इसने उधार पैसे लिए थे अपने दोस्त पिंटू शर्मा से एक लाख रुपए और शादी के बाद चुकाने का वादा किया था। फिर पिंटू शर्मा कुछ महीनों बाद अपना पैसा मांगना शुरू करता है तो गणेश कलोतकर धीरे धीरे लगभग चालीस हजार रुपए पिंटू शर्मा को दे दिया। लेकिन फिर दबाव बना, पिंटू शर्मा फिर दबाव बनाने लगा कि मुझे पैसे चाहिए, लेकिन गणेश कलोतकर बोला कि कुछ समय और लगेगा। तो गणेश कलोतकर काफी गुस्से में था, दोनों की भी इसी पैसे को लेकर बीच में झड़प भी होती थी, झगड़ा भी होता था। फिर पिंटू शर्मा जब भी पैसे मांगता था तो गणेश कलोतकर बोलता था कि भी मिल जाएगा या थोड़ा और टाइम लगेगा। इससे पिंटू शर्मा काफी गुस्से में रहता था और ये दोनों के बीच काफी झगड़ा होता था। तो गणे फिर पिंटू शर्मा ने क्या किया, 16 जनवरी 2019 को बसवराज पैराडाइज इमारत है सोसाइटी में बुलाया गणेश कलोतकर को अपने फ्लैट में, फ्लैट नंबर 602 में। हाँ, फ्लैट नंबर 602 में उसने अपने दोस्त गणेश कलोतकर को बुलाया। फिर गणेश कलोतकर को बुलाने के बाद इन दोनों के बीच पैसों को लेकर फिर हाथापाई हुई, झगड़ा हुआ। फिर इसी झगड़े में गणेश कलोतकर की मौत हो जाती है, यानी गणेश कलोतकर गिरता है और किसी चीज से या टेबल से टकरा कर लगता है उसको और उसकी मौत हो जाती है। ये पिंटू शर्मा बताता है। फिर पिंटू शर्मा उस बॉडी का क्या करता, क्योंकि गणेश कलोतकर मर चुका था, उसकी मृत्यु हो चुकी थी। तो गणेश फिर पिंटू शर्मा काफी घबरा जाता है और सोचता है कि इस बॉडी को मैं ठिकाने कैसे लगाऊं। तो ये सोचता है कि बाहर जाऊंगा तो मुझे पुलिस गिरफ्तार कर लेगी। और पिंटू शर्मा काफी पढ़ा लिखा था, इसे काफी नॉलेज था साइंस का। तो इसने क्या किया, बॉडी को ठिकाने लगाने की सोच लिया। बॉडी को ठिकाने लगाने के लिए सोच लिया तो इसने पूरी बॉडी को काटा, पूरी बॉडी को काटा। पहले पहले बॉडी को काट काट कर इसने बाल्टीज में भरा, जो भी इसके फ्लैट में बाल्टी थी उसके अंदर भरा। 602 फ्लैट नंबर में तीन दिन तक इस इसको इसने ब्लेड से बॉडी को काटता रहा। यानी इसने मार्केट से जाकर तीन भारी भारी चाकू और ब्लेड्स खरीद के लाए और इस बॉडी को गणेश कलोतकर लगभग 60-70 किलो का आदमी को इसने पूरी तरह काट दिया। पूरी तरह काटने के बाद पूरे बाल्टी में भर दिया और बाल्टी में भरने के बाद ये हड्डी से मांस को अलग करता था। आपको बता दें, ये हड्डी और मांस अलग-अलग करके मांस को इसने जो है बाथरूम में बहवा दिया पूरा, यानी पूरी उंगली बॉडी को लगभग धीरे-धीरे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर इसने बाथरूम में फ्लैश कर दिया, पूरा बहवा दिया। उसके बाद इसने क्या किया, हड्डी के टुकड़ों को तोड़ तोड़ कर थैली में भरता था, पॉलीथीन में भर कर रखता था और ये जाता था, लोकल ट्रेन पकड़ता था, विरार से चर्चगेट वाली लोकल ट्रेन पकड़कर भाईंदर खा-, खाड़ी में इस हड्डी को फेंकता था। सोचिए लगभग 3-4 दिनों तक इसने गणेश कलोतकर की बॉडी को ठिकाने लगाया। लगभग रोज आता था ये, गणेश की जो बॉडी का जो टुकड़े हैं उसके हड्डी और मांस को अलग करता था बाकायदा। बाकायदा अलग करने के बाद हड्डी और मांस को अलग करता था, मांस जो है उसे बाथरूम में और नाली में फ्लैश करता था, बहा देता था। उसके बाद हड्डी को जमा करके विरार से लोकल ट्रेन पकड़ता था और उसे फिर भाईंदर गाड़ी में फेंकता था। इसका रोज का था ये, लगभग 3-4 दिनों तक गणेश कलोतकर की बॉडी को इसने ठिकाने लगाया। सोचिए कितना खौफनाक केस है ये।
और आपको बता दें, ये जो हाल ही में मीरा रोड वाला केस है, इससे भी खौफनाक केस है। लगभग इसने पूरी बॉडी को छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया। लगभग 300 से 400 टुकड़ों में इसने बॉडी को काटा, अनगिनत टुकड़े हैं। 300 तो ये अनुमानित टुकड़े हैं कि 300 में काटा होगा ये। फिर पुलिस ने उसके कहने पर उस फ्लैट में जाई, यानी 602 फ्लैट में गई, वहां पर जितने सामान थे उसे भी फॉरेंसिक लैब में भेज दिया, क्योंकि जांच सब पुलिस को सबूत इकट्ठा करने थे। तो जो भी बाल्टी में इसने मांस को भरा था, यानी इंसानी मांस को टुकड़े को भरा था, उस बॉडी को, थैली को, और जिस चाकू से, जिस ब्लेड से इसने बॉडी को काटा था, उसे भी अपने कब्जे में पुलिस ने ले लिया सबूत के तौर पर। और इसके आजू बाजू जितने पॉलीथीन थे, कपड़े थे, जो खून था, उसे भी पुलिस ने लगभग जो खून के, जो ब्लड के सैंपल्स थे, जो खून के छिट्टे थे, उसे भी पुलिस ने कलेक्ट किया। पुलिस ने काफ़ी पूरे सामान जब्त करके फॉरेंसिक लैब में भेज दिया फॉरेंसिक टीम ने। सोचिए, अभी जो हाल ही में मीरा रोड वाला केस था, जिसमें मनोज साने ने अपनी लिविंग पार्टनर की हत्या की, उससे भी काफ़ी खौफनाक केस है ये। इस घटना पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और देखते रहे हमारे साथ लगातार Metro City Samachar.